हेलो एवरिवान वेलकम तो माय यूट्यूब चानल इस वीडियो में हम क्लास सिक्त साइंस का चाप्टर वन शुरू करेंगे यह होगी पार्ट वन वीडियो तो सबसे पहले है फूड व्यर डजिट कम फ्रॉम यह है चाप्टर का नेम तो फूड का मतलब आपको पता है पता कहां से है तो स्टार्ट करते है और यह है कई घर पर क्या क्या खाया और आपको यह भी पता करना है यह आपको बताना है अभी अपने मन में आपके फ्रेंड ने क्या खाया। क्या आप दोनोंने सेम टाइप का खाना खाया था आपको अभी देखो कल खा तो आप लोगों को याद नी होगा आज का ही देख लेते हैं आज आप लोगोंने क्या खाया या सेम टाइप का खाना खाया आप दोनोंने तो यह बात तो पक्की है कि आप लोगोंने अलग-अलग खाया होगा जो आपने खाया होगा वो अलग होगा और जो आपके फ्रेंड ने खाया होगा वो अलग होगा तो इसका मतलब we all eat different kinds of food at a different time, isn't it? हम सब अलग-अलग टाइप का food खाते हैं अलग-अलग time पे ऐसा नहीं है कि मैं rice खाती हूँ तो मेरा फ्रेंड राइस नहीं खात होते हैं कि हमारे country में इस world में food की variety है variety का मतलब बहुत अलग-अलग type के क्या मिलते हैं खाने मिलते हैं अभी activity one ask your friend in the school about the items they would be eating during a day अब आज आपको school में अपने friends से से पूछना है कि आपने दोपहर के time पे क्या खाया see if you can if you can also get this information from friends staying at the different state of India obviously आपके पूरे class में एक ही state के सारे बच्चे नहीं होगे अलग-अलग state के होगे कोई कैरेला से होगा कोई पंजाब से होगा कोई उतर प्रदेश से होगा तो सब लोग अलग-अलग चीज़ खाया होंगे तो आपको इस table के अंदर वो चीज़ फिल करनी है यहाँ पे आप three three column दिया होगे तो आप यहाँ पे कोई भी three friends का नाम लिखो और उन्होंने क्या खाया दो पहर में वह आपको यहाँ पे लिखना है लिस्ट अलग तो आप देखोगे varieties क्या है अलग है varieties मतलब different different types के food यह देखो different food items यहाँ पे क्या है इडली है इडली और चटनी है यहाँ प न बहुत ही जदा variety है कितने type के food है आधे तो आपको खुद को नहीं पता होगा कितने ज़ाधर type के different different type की varieties है हमारे country में अब यह different different type के food बनते किसे हैं हर किसी food के बनने का हर किसी dish के बनने का अलग process होगा ओके जीसे Rice के बनने का अलग चपती बने का अलग तो think about the rice cooked at home अब यहाप सबसे simple जो चीज होती है वो rice, rice बनाना बहुत आसान होता है तो अब आप rice के बारे में सोचो जो आपके घर पर बनाया जाता है कैसे हम बनाते हैं उसे We take raw rice and boil in it a water just two materials और ingredients तो हम क्या करते हैं, कैसे बनाते हैं rice हम कच्चा rice लेते हैं और उसको boil कर देते हैं, simply तो बन जाता है rice और कोई चीज नहीं जरुरत होती rice को बनाने में सिर्फ two materials अब यह जो materials हम खाना बनाने में use करते हैं food को बनाने में, dishes को बनाने में उसको हम name क्या देते हैं ingredients, याद रखना यह ingredient word याद रखना अभी ऐसे नहीं कि हमने drawing बनाने के लिए crayons color यूज किये तो वो ingredients हुए नहीं, जो चीज हम किसके लिए dish को prepare करने के लिए boiled rice, जैसे हम पर अभी हमारी dish boiled rice, उसको prepare करने के लिए हमने जो material यूज किये हैं, उसको हम ingredients ingredients भी कह सकते हैं, तो कोई अगर आप से पूछेगा कि आपने boiled rice को बनाने के लिए कौन-कौन से ingredients यूज किये हैं, okay materials नहीं, ingredients, materials भी बोल सकते हो तो यहाँ पर आपने एक new term पढ़ा ingredients on the other hand, some food items are made with many ingredients, rice तो सिर्फ दो material से बना, दो ingredients से बना लेकिन बहुत सारे ऐसे food item होते हो जो अलग-अलग ingredients से बनते हैं, जैसे की vegetable curry सबजी बनाने के लिए आपको salt चाही होता है spices चाही होता है, oil चाही होता है तो यह different-different type की क्या है? ingredient है, सामान है अब activity 2 देखो choose some of the items you listed in the table 1.1 and try to find out ingredients अब जैसे आपने, यहाँ पर आपका फ्रेंड है रमेश, उसने खाया क्या vegetable curry और आपको अब इस vegetable curry के लिए कौन-कौन से ingredient use हुआ है, वो आपको यहाँ पर इस वाली table में लिखना है किसी भी एक फ्रेंड का pick up कर लो यहाँ पर लिखो और उसके ingredients लिखो जिसे चपाति बनाने हम चीज चईह होती है आटा चईह होता है और water चईह होता है और डल बनाने हमको डाले चईह होती है water चईह होता है, salt चईह होता है और थोड़ सा oil या घी या smizes, थोड़ सेcontrol मसाले चईह होते है तो यहाँ पर आप भी आपके फ्रेंड के हिसाब से कोई भी एक चीज़ चूज कर लो और यहाँ पर उसके इंग्रीडियन्ट लिखो अब यहाँ पर इन्हों ने डाल लिखा है आपने यहाँ लिख दिया और आपने उसको बनाने का सारा सामान उसी से पूछ के लिख दिया यहाँ पर आप देखोगे कुछ कॉमन होगा क्या कॉमन होगा सौल्ट कॉमन होगा सौल्ट तो सबजी में डलता है और दाल में में डलता है ओल कॉमन होगा मसाले कॉमन होगे दाल भले कॉमन ना हो ओकए अब ये ingredients, ये boiled rice, ये water, ये spices, ये कहां से आते हैं ये अब हम पढ़ेंगे next video में इस video में हमने cover किया है basically कौन सा topic, ingredients ओके, इस video के लिए इतना ही मिलेंगे next video में Thank you very much